गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, परिवार के साथ में खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। बच्चों, आज हम कक्षा आठवीं का द्वितीय पाठ पढ़ने वाले हैं। ठीक है बच्चों, द्वितीय पाठ है छत्तीसगढ़ से लोकगीतानि। इसका अर्थ होता है बच्चों chhattisgarh ke lokgeet। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं इस पाठ में क्या लिखा हुआ है, इस पाठ में क्या बताया जा रहा है। ठीक है बच्चों, तो देखिए इसमें क्या लिखा है। अस्माकं chhattisgarh राज्यस्य लोकभाषासु गीतानाम अविरल परंपरास्ति। अत्र लोकगीतेषु विविधता विविधता नास्ति। अस्मिन् राज्ये लोकगीतानि लोकभाषायाम् अवल अवलंबितानि। है ना बच्चों, तो ध्यान से सुनिएगा बच्चों, इसका अर्थ क्या होता है। ठीक है बच्चों, इसका अर्थ होता है हमारे chhattisgarh राज्य की, हमारे chhattisgarh राज्य की लोक भाषाओं में गीतों का, गीतों की अटूट परंपरा है। ठीक है बच्चों, यहाँ के लोकगीत में विविधता, विविधता भी है। इस राज्य, इस राज्य में लोकगीत लोक भाषाओं पर आधारित है। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। आगे देखते हैं बच्चों, आगे इसमें क्या लिखा हुआ है। chhattisgarh से लोकगीतेषु संस्कार गीतम, धार्मिकोत्सव गीतम, है ना, ऋतु गीता, गीतादीनि च प्रचलित प्रचलन्ति, है ना। जनाः राज्य chhattisgarh राज्ये संस्कार संस्काराणाम् अवसरे अनेकानि गीतानि गायन्ति। एतेषु गीतेषु सोहर विवाहे गीते च प्रमुखे अस्ति, है ना बच्चों। स-, सीमा, अ, क्या है, सीम, सीमंत संस्कार, संस्कार अवसे, अवसरे गेय, गेय गीतम, है ना, संधौर, संधौरी गीतम इ-, इत्य, इत्युच्यते, है ना। तो देखिए बच्चों, इतने का हम पहले अर्थ समझ लेते हैं। इसका अर्थ होता है chhattisgarh ke lokgeetों में संस्कार गीत, है ना। क्या संस्कार गीत, धार्मिक गीत, अ, अ, धार्मिक गीत और ये जो है ऋतु गीत, है ना, ये क्या है, बहुत प्रचलित हैं, है ना। क्या है, प्रचलित है। और लोगों में chhattisgarh में प्रदेश में संस्कारों के अवसर पर लोग अनेक गीत गाए जाते हैं, है ना। इन गीतों में जैसे कि, अ, विवाह के समय गाए जाते हैं बच्चों, है ना, जब शादी होता है उस अवसर पर भी गाते हैं, है ना। और जिसके घर में पुत्र पुत्री होते हैं, बच्चे होते हैं, उस अवसर पर भी गाते हैं। ये सा-, ये सारी चीज़ें क्या है बच-, बच्चों, लोकगीत है, chhattisgarh में गाए जाने वाले लोकगीत हैं। ठीक है बच्चों, तो आगे देखते हैं, आगे इसमें क्या है। विवाह अवसरे लोकाचारणं परिपालनार्थ गेय, गेय गीताना, गीतानां परंपरा प्रचलित, है ना। यथा प्रचलित गीत, प्रचलित लोकगीतेषु चुलमाटी गीतम, द्वार, द्वारचारी गीतम, है ना, ज, जेवनार गीतम जेवनार गीतम, भांवर गीतम, विवाद विवाद गीत्य, गीच्यत, है ना, प्रसिद्ध, प्रसिद्धानि सन्ति, है ना, जय जनैः एतानि गीतानि छत्तीसगढ़ लोकभाषासु गीयन्ति, है ना बच्चों, लोक भाषा से गीयन्ति। इसका अर्थ समझते हैं, है ना बच्चों। यहाँ से लेकर यहाँ तक का सबसे पहले अर्थ समझ लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। इसका अर्थ आप लोग ध्यान से सुनिएगा बच्चों, ठीक है। इसका अर्थ होता है विवाह के समय, है ना, इसका अर्थ होता है विवाह के समय लोकाचार, है ना, लोकाचार की परंपरा का पालन करने के लिए गीत गाए जाते हैं या गीत बहुत प्रचलित हैं। यहाँ की जो परंपरा है वो इन गानों में ही प्रचलित है। इन प्रचलित lokgeet में क्या क्या है बच्चों देखते हैं। चुरमाटी है, है ना, द्वा द्वारचार गीत है, द्वारचार गीत है, जेवनार गीत है, है ना, भांवर गीत है और विदाई के समय गाए जाने वाले गीत हैं। लोग इन गीतों गीतों को chhattisgarh की लोक भाषा में गाते हैं, है ना। ये chhattisgarh की लोक भाषा में गायन्ते मतलब गाते हैं, ठीक है बच्चों। आशा करती हूँ कि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा, ठीक है बच्चों। आगे देखते हैं, आगे इसमें क्या लिखा हुआ है। आगे है धार्मिक गीतानां विविध विविधा विविधानि रूपाणि सन्ति, यथा श्री शिवराम कृष्णानां विवाह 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 गीतानि लोकप्रियाण लोकप्रियाणि भक्ति भक्तितेषु भजनानि प्रसिद्धानि देव्या देव्या जसे गीतम प्रसिद्धम, है ना। तो इसका अब इसका अर्थ समझते हैं बच्चों, है ना। इसका यहाँ से लेकर यहाँ तक का अर्थ पहले समझ लेते हैं, ठीक है। इसका अर्थ है धार्मिक गीतों के विविध रूप हैं, धार्मिक गीतों के विविध रूप हैं, जैसे शिव जी, है ना, शिव, यहाँ पर शिव जी, राम जी और श्री कृष्ण के विवाह के समय में गाए जाने वाले गीत काफ़ी लोकप्रिय हैं, है ना। भक्ति भक्ति गीतेषु मतलब भक्ति में गीतों में भजन, है ना, क्या भजन जो है वो प्रसिद्ध है। देवी के जस गीत, है ना, देव्याह मतलब देवी, देवी के जस गीत भी यहाँ पर प्रसिद्ध हैं, ठीक है बच्चों। आगे देखते हैं, आगे इसमें क्या लिखा हुआ है, है ना, ऋतु ऋतु गीतेषु ऋतु गीतेषु श्रावण भाद्रे।
पदमासे भोजली गीतम, कार्तिक मासे सुख गीतम, गौरी गीता गीतादीनि च लोकप्रियाणि, है ना। फाल फाल्गुने मासे च फाल्गुने मासे च दंड नृत्यम फागगीतादीनि च अवि अतीव प्रसिद्ध अतीव प्रसिद्धानि, है ना। अब यहाँ से यहाँ तक का अर्थ समझ लेते हैं बच्चों। इसका अर्थ होता है, आप लोग ध्यान से सुनिए, ऋतु गीत में सावन भादो, है ना, ऋतु गीत में सावन भादो मास में भोजली गीत, है ना, भोजली गीत, कार्तिक मास में सुख गीत मतलब सुआ गीत, है ना बच्चों। सुआ गीत आप लोगों को तो पता होगा, गांव में सब सुआ गीत गाते हैं, है ना। और और क्या गौरी गीत आदि लोकप्रिय है, है ना। फागुन मास में दंड नृत्य और फाग गीत, है ना, फाग गीत बहुत ही अत्यंत या बहुत ही अधिक प्रसिद्ध है। ठीक है बच्चों, आगे आगे देखते हैं इसमें क्या है। अस्मिन् राज्ये फुगड़ी इति लोक लोकप्रिय लोक क्रीड़ा प्रसिद्ध, मतलब होता है कि इस प्रदेश में फुगड़ी यहाँ का प्रसिद्ध खेल है। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं। इमा इमा क्रीड़ा खेलंती बालिका फुगड़ी इति गीत गीतम गायन्ति, है ना। और इस खेल को खेलते हुए बालिकाएं फुगड़ी ऐसा गीत गाती हैं, है ना, फुगड़ी ऐसा गीत गाती हैं। आगे देखते हैं बच्चों, आगे क्या है। अत्र प्रच प्रचलितं बांसम इति गीतं मूलतः गोपाल गोपाल काना कानम गीतमस्ति। गो गोरचारणं संस्कृते अभिव्यक् अभि अभिव्यक्ति एतेषा गीतानां माध्यमेन प्रति प्र प्रतीयते। बांसम इति एकम् अद्भुतं वाद्ययं वाद्ययन्त्रमस्ति यत् यत् केवलं छत्तीसगढ़ chhattisgarh राज्ये एव प्रचलित प्रचलित, है ना। तो इसका अर्थ हम लोग सबसे पहले समझते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक का। ठीक है बच्चों, तो इसका अर्थ ध्यान से सुनिएगा। इसका अर्थ है यहाँ प्रचलित, है ना, बांस गीत, है ना बच्चों, क्या प्रसिद्ध है यहाँ? बांस गीत बहुत प्रसिद्ध है। मूलतः ये कौन गाते हैं? ग्वाले लोग, गोपाल कानम मतलब ग्वाले लोग गाते हैं, जो गाय चराने वाले होते हैं, है ना, जिससे उनकी संस्कृति का क्या पता चलता है, उनकी संस्कृति का पता चलता है। बांस एक ऐसा अनोखा वाद्य यंत्र है जो केवल कहाँ पाए जाते हैं? chhattisgarh राज्य में, है ना, जो केवल कहाँ है? chhattisgarh राज्य में प्रचलित है। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं।
आगे है रा, राज्यस्य प्रसिद्ध प्रसिद्धेषु लोकगीतेषु ददरिया नृत्येन सह गेय गेय परंपरा विद्यते, है ना। अस्मात् कारणात् अस्मिन् राज्ये लोकगीतानां परंपरा परंपरा वर्तते। अत्र अने अनेके लोक लोककलाकाराः लोककलाकाराः लोकगीतानां माध्यमेन प्रदेशे संस्कृति संस्कृति गौरविन् गौरवन् गौरवान्ति वावन्ति तं वावन्तं कृतवन्तः कृतवन्तः chhattisgarh राज्यस्य जनजीवने लोकगीतानां वैशिष्ट्यम् एतत् जनाः लोकगीत लोकगीतमाश्रित्य आनंद आनंदमयनुभवन्ति, है ना। स्व स्व स्वकीयं जीवनम् उत्सयं सृज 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 सृजन्ति, है ना बच्चों, सृजन्ति। इतने को हम अब इसका अर्थ समझते हैं। ठीक है बच्चों, इसका अर्थ आप लोग ध्यान से सुनिएगा। राज्य के प्रसिद्ध लोकगीतों में, है ना, राज्य के राज्य के प्रसिद्ध लोकगीतों में ददरिया, है ना, नृत्य के साथ गाने की परंपरा है, है ना। ददरिया गीत गा, गाते भी हैं और साथ में नाचते भी हैं, इसकी परंपरा है। इस कारण राज्य के में लोकगीत की परंपरा है। यहाँ अनेक लोक कलाकार, है ना, यहाँ पर अनेक लोक कलाकार जो होते हैं वो लोकगीतों के माध्यम से प्रदेश की संस्कृति को, है ना, प्रदेश की संस्कृति को गौरवान्वित करते हैं। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि आप लोगों को ये सब समझ में आ रहा होगा। आगे है chhattisgarh से जनजीवने लोकगीतानाम, है ना, लोकगीतानाम वैष्टि वैशिष्ट्यम एतत्। ठीक है बच्चों, वैशिष्ट्यम एतत् जना लोकगीता लोकगीतमाश्रित्य आनंद आनंद अनुभवन्ति आनंद अनुभवन्ति स्व स्वयं कीयं जीवन उत्सवयं सृज सृजन्ति सृजन्ति। ठीक है बच्चों, तो इसका अर्थ हम लोग देखते हैं। इसका अर्थ है chhattisgarh के जनजीवन में यहाँ के लोकगीतों की विशिष्टता है, है ना, लोकगीतों में विशिष्टता है। यहाँ के लोग लोकगीतों पर आश्रित आश्रय होकर आनंद का अनुभव करते हैं। किससे आश्रय होकर? लोकगीतों पर, है ना, लोकगीतों पर आश्रय होकर आनंद का अनुभव आनंद का अनुभव करते हैं, जीवन में आनंद, और वो अपने जीवन में क्या करते हैं, आनंदमय बनाते हैं, अपने जीवन को आनंदमय बनाते हैं। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह चैप्टर समझ में आया होगा। ठीक है बच्चों, आप अपने से इसको और दो बार तीन बार देखिएगा जिससे आप लोगों को समझ में आ जाए। ठीक है बच्चों, और सब और आप लोग इसका जो शब्दार्थ है, है ना बच्चों, ये जो शब्दार्थ है उसको आप याद करिएगा, अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। अगर आपको शब्दार्थ याद रहेगा तो पाठ को समझने में बहुत आसानी होगी। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि यह चैप्टर आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। आज के लिए बस इतना ही बच्चों, so thank you very much.